हेलो स्टूडेंट्स, मैं आनंद सर स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल साईफाई स्टडी में। स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में हम लोग कक्षा 10 prasthiy kshetrafal aur aayatan का प्रश्नावली 12C का पार्ट 2 हल करने वाले हैं। इस पार्ट में स्टूडेंट्स प्रश्नावली 12C पूरा कंप्लीट हो जाएगा, साथ ही साथ चैप्टर 12 आपका पूरा खत्म हो जाएगा। इस वीडियो से पहले स्टूडेंट्स पीछे के जितने भी चैप्टर हैं सभी कंप्लीट कर दिए गए हैं। अगर पीछे की आप कोई भी वीडियो देखना चाहते हैं, किसी भी चैप्टर को देखना चाहते हैं, तो उसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहां से पीछे की किसी भी वीडियो को आप देख सकते हैं। साथ ही साथ बताना चाहेंगे कि इस चैनल पे आपके जो मॉडल पेपर हैं प्रीवियस ईयर के, वह भी हल कराए जा रहे हैं, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। यानी 2024, 2023 अलग-अलग ईयर्स के जो मॉडल पेपर हैं, जो क्वेश्चन पेपर हैं आपके अलग-अलग सेट के, वह सभी हल कराए जा रहे हैं। तो उस वीडियो को अगर आप नहीं देख रहे तो एक बार जरूर देखें, क्योंकि वह सभी आपके board exam 2025 के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे प्रश्न नंबर 7 है, एक बाल्टी के दोनों वृत्ताकार सिरों के व्यास 44 सेंटीमीटर और 24 सेंटीमीटर है तथा बाल्टी की ऊंचाई 35 सेंटीमीटर है। इस बाल्टी की धारिता है, फर्स्ट ऑप्शन है 32.7 लीटर, सेकंड ऑप्शन है 33.7 लीटर, थर्ड ऑप्शन है 34.7 लीटर और फोर्थ ऑप्शन है 31.7 लीटर। देखिए यहाँ पे प्रश्न में क्या कह रहा है, कह रहा है कि एक बाल्टी है। चलिए यहाँ पे एक बाल्टी बनाने का प्रयास करते हैं। देखिए मुझे बहुत अच्छा आर्ट तो नहीं आता, फिर भी मैं प्रयास कर रहा हूं एक बाल्टी बनाने का, ठीक है। देखिए अब यहां से यहां पे ऐसे कुछ, कुछ इस टाइप से बाल्टी होती है, ठीक है ना, ऐसे। अब प्रश्न में क्या कह रहा है कि जो ऊपरी भाग का, ऊपरी सिरे का, यानी दोनों वृत्ताकार सिरे हैं, तो हम यहाँ पे अब कहते हैं कि यह जो व्यास है ऊपरी सिरे का, यानी यहां से यहां तक यह पूरा क्या है, 44 है, यह क्या है, 44 सेंटीमीटर है। अब यह जो व्यास है हम मान लेते हैं कि यह क्या है, 24 है, 24 सेंटीमीटर, यह बाल्टी हो गई। और क्या प्रश्न में बोला हुआ है, इसकी ऊंचाई आपको दिया हुआ है 35 सेंटीमीटर, 35 सेंटीमीटर। प्रश्न में पूछ क्या रहा है, बाल्टी की धारिता, यानी यह जो बाल्टी बनी इसकी धारिता पूछ रहा है। धारिता का मतलब होता है आयतन, यानी इसमें कोई वस्तु कितना आएगी वही उसकी धारिता कही जाएगी, ठीक है ना। इसमें इस बाल्टी के अंदर अगर हम पानी रखें या कोई भी चीज रख रहे हैं तो वह कितना आएगा वही उसकी धारिता कहलाएगी, यानी आयतन जो होता है वही धारिता होती है। चलिए अब प्रश्न को यहाँ पे हल करते हैं। सबसे पहले देखिए यह ऊपरी सिरे का व्यास है या निचले सिरे का व्यास है, तो यहाँ पे हम मान लेते हैं, यहाँ पे देखिए यहाँ पे लिख सकते हैं ऊपरी सिरे का, ऊपरी सिरे का व्यास बराबर चौवालीस सेंटीमीटर। यहां से त्रिज्या निकाल सकते हैं, ठीक है ना, ऊपरी सिरे की हम त्रिज्या निकाल सकते हैं यहां से। तो ऊपरी सिरे की त्रिज्या क्या हो जाएगी, चलिए त्रिज्या हम यहाँ पे आर वन आर टू मान लेते हैं क्योंकि दो त्रिज्याएं हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे ऊपरी सिरे की त्रिज्या आर वन बराबर चौवालीस बटे में दो, क्योंकि त्रिज्या व्यास की आधी होती है, भाग दे देंगे तो यह हो जाएगा बाईस सेंटीमीटर, ठीक है ना। यह क्या हो गया बाईस सेंटीमीटर। अब देखिए निचले सिरे का व्यास दिया हुआ है, तो निचले सिरे की त्रिज्या निकाल लेंगे। तो यहाँ पे लिखते हैं, देखिए निचले सिरे की त्रिज्या, इस त्रिज्या को मान लेते हैं आर टू, ठीक है ना। तो देखिए are to क्या हो जाएगा, are to हो जाएगा आपका चौबीस बटे में दो, चौबीस बटे में दो, तो यह हो जाएगा बारह सेंटीमीटर, ठीक है ना। अब यहां से पूछा क्या, ऊंचाई आपको दिया ही हुआ है पैंतीस सेंटीमीटर, यहां पे लिख लेते हैं एच बराबर पैंतीस सेंटीमीटर। अब यहां पे आप देख रहे हैं कि यह जो बनावट है, जो शेप है, एक शंकु के छिन्नक का रूप हो गया, ठीक है ना। जो शंकु है उसके छिन्नक का रूप हो गया। खैर यह जो शंकु का जो छिन्नक है यह पहले आपके सिलेबस में हुआ करता था, लेकिन अब वो आपके सिलेबस से कट गया। लेकिन चूंकि प्रश्न यहाँ पे दे दिया है उस पे आधारित, तो यहाँ पे उसके फार्मूले का हम लोग प्रयोग करेंगे, ठीक है ना। अब यहाँ पे देखिए क्या करेंगे, हम यहाँ पे लिखेंगे बाल्टी की धारिता बराबर, ठीक है ना, बाल्टी की धारिता, बाल्टी की धारिता बराबर, बाल्टी की धारिता बराबर हो जाएगा शंकु के छिन्नक का आयतन। अब उसके लिए सूत्र क्या होता है, देखिए सूत्र होता है एक बटे तीन पाई, ठीक है, एच, और यहां पे होता है आर वन का स्क्वायर प्लस आर टू का square plus R one into R two, ठीक है ना। यह सूत्र होता है शंकु के छिन्नक का। अब यहां से मान रख देंगे तो देखिए एक बटे तीन गुणे पाई का मान बाईस बटे सात, ठीक है ना, गुणे एच का मान पैंतीस, एच का मान पैंतीस, आर वन, आर वन का मान क्या है, देखिए आर वन का मान है बाईस, स्क्वायर है तो बाईस का स्क्वायर कर देंगे, are to का मान है बारह तो बारह का स्क्वायर कर देंगे, plus R one R two तो आर वन का मान बाईस और गुणे बीच में कोई चिन्ह नहीं होता है, गुणा का चिन्ह होता है, ठीक है। Are to का मान क्या है, are to का मान बारह। अब इसी को हल कर लेंगे, देखिए सात पचे पैंतीस, यहाँ पे पांच आ गया, ठीक है ना, सात पचे पैंतीस पांच आ गया। अब यहां से क्या करेंगे, देखिए बाईस का पांच में गुणा तो एक सौ दस बटे में तीन यहाँ पे देखिए चौवालीस का स्क्वायर क्या होता है, अरे यहाँ पे बाईस का स्क्वायर क्या होगा, बाईस का जब स्क्वायर करेंगे तो बाईस का स्क्वायर हो जाएगा आपका चार सौ चौरासी, ठीक है ना, क्योंकि बाईस दूनी चौवालीस के चार, बाईस दूनी चौवालीस और चार अड़तालीस, चार सौ चौरासी। बारह का स्क्वायर होता है एक सौ चौवालीस। अब यहाँ पे इन दोनों का गुणा कर लेंगे बाईस और बारह का, तो बारह दूनी चौबीस के चार, बारह दूनी चौबीस दो छब्बीस, ठीक है ना। यहाँ से और थोड़ा सा सरल करते हैं तो यहाँ पे इन सभी को जोड़ लेते हैं, यह हो जाएगा एक सौ दस बटे में तीन। अब इन सभी को जोड़ लेते हैं, बीच में यहाँ और इसके बीच में ब्रैकेट और इसके बीच में कोई चिन्ह नहीं है तो गुणा का चिन्ह होता है। जोड़ते हैं चार चार आठ चार बारह के दो एक हासिल, छः चार दस आठ अट्ठारह एक उन्नीस के नौ एक हासिल, दो एक तीन चार तीन सात सात एक आठ, ठीक है ना, आठ सौ बानवे। देख लीजिए क्या हो जाएगा यहाँ पे, चार चार आठ चार बारह के दो एक हासिल, छह चार दस आठ अट्ठारह एक उन्नीस के नौ एक हासिल, दो एक तीन चार तीन सात सात और एक हासिल आठ, ठीक है, आठ सौ बानवे। अब यहाँ से देखते हैं कि कुछ अगर कटेगा तो यहाँ से कट कर लेंगे हम लोग। तो अब यहाँ पे आपका कुछ कटने वाला नहीं दिख रहा है, ठीक है ना। यहाँ पे अगर हम कट भी करेंगे कुछ कटेगा नहीं, दशमलव में जाएगा। सबसे पहले गुणा कर लेते हैं, गुणा करके उसके बाद एक ही बार कट करते हैं। तो यहाँ पे गुणा करेंगे तो देखिए एक सौ दस और आठ सौ बानवे का गुणा करते हैं। तो सबसे पहले क्या करेंगे, ग्यारह का गुणा कर लेते हैं, बाद में जीरो लगा देंगे। ग्यारह दूनी बाईस के दो, ठीक है ना, ग्यारह दूनी बाईस के दो, दो हासिल, ग्यारह नवा निन्यानवे और दो, तो क्या हो जाएगा एक सौ एक, दस हासिल, ग्यारह अट्ठे अट्ठासी और दस अंठानवे, अट्ठासी दस अंठानवे और एक जीरो है तो एक जीरो यहाँ पे लगा देंगे, बटे में तीन भाग दे देंगे तो तीन तिरी के नौ, ठीक है ना, तीन तिरी के नौ, फिर तीन दूनी छः, आठ में से छह गया दो इक्कीस, तीन सते इक्कीस, सात, फिर तीन छाक अट्ठारह, ठीक है ना। अब उसके बाद क्या आया दो, फिर दशमलव लगाएंगे, तीन छाक अट्ठारह, अब यह कटेगा नहीं, ठीक है। तो यह आपका क्या हो गया, देखिए यहाँ पे, यहाँ पे तीन छाक अट्ठारह से पहले दो अंक उतरा है तो जीरो लगेगा यहाँ बीच में, ठीक है ना, यहाँ पे जीरो लगेगा। अब यह किसमें आएगा, घन सेंटीमीटर में, यह किसमें आ जाएगा, घन सेंटीमीटर में। अब यहाँ पे आप ऑप्शन देख रहे हैं कि लीटर में है, किसमें है, ऑप्शन लीटर में है। तो देखिए जब इसको घन सेंटीमीटर से लीटर में कन्वर्ट करेंगे तो इसे हम वन थाउजेंड से डिवाइड कर देंगे। क्या करेंगे, वन थाउजेंड से इसमें भाग दे देंगे। तो देखिए जब इसमें वन थाउजेंड से भाग देंगे तो क्या हो जाएगा, ये देखिए क्या है, बत्तीस seven zero six point six six बटे में एक हजार। लीटर में कन्वर्ट करने के लिए एक हजार से भाग दे रहे हैं, ठीक है, घन सेंटीमीटर से लीटर में कन्वर्ट करने के लिए। तो यहाँ पे, यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका, देखिए तीन जीरो है तो तीन स्थान दशमलव इधर आ जाएगा, एक दो तीन, यानी यह हो जाएगा आपका बत्तीस दशमलव सात। यहाँ पे दशमलव के कई स्थान तक लिया हुआ है तो आगे तक हम लोग लेंगे नहीं, यहीं पे छोड़ देंगे। और यह हो जाएगा आपका लीटर में, किसमें हो जाएगा, लीटर में। अब यहाँ पे देखते हैं कि कौन सा ऑप्शन आपका राइट है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि ऑप्शन नंबर फर्स्ट आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना, ऑप्शन नंबर फर्स्ट। यहाँ पे लिख देंगे विकल्प फर्स्ट सही है, विकल्प फर्स्ट सही है। ठीक है, यही आपका राइट आंसर हो जाएगा। I hope कि इस प्रश्न को आप अच्छी तरह समझ गए होंगे। आइए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका प्रश्न नंबर आठ है, एक लंब वृत्ति शंकु में उसके आधार के समांतर खींचे गए तल द्वारा काटा गया अनुप्रस्थ काट होता है। एक फर्स्ट ऑप्शन है वृत्त, सेकंड है शंकु का छिन्नक, थर्ड है गोला और फोर्थ है अर्धगोला। यहाँ पे समझिए प्रश्न को। देखिए प्रश्न में क्या कह रहा है कि एक लंब वृत्ति शंकु, सबसे पहले एक शंकु बना ही लेते हैं। यहाँ पे शंकु बनाते हैं और उसके बाद समझते हैं। देखिए यह आपका क्या हो जाएगा, यह शंकु हो गया। अब प्रश्न में क्या कर रहा है, आधार के समांतर, तो यह आधार हो गया, आधार के समांतर खींचे गए तल द्वारा काटा गया अनुप्रस्थ काट, तो और आधार के समांतर खींचे गए तल द्वारा, यानी यह जो इसका तल है, यह जो लाइन आई है यह, और यह जो लाइन आई है यह, तो इसके तल द्वारा खींचे गए, ठीक है ना, यह क्या है, आधार के समांतर है और खींचे गए तल द्वारा काटा गया अनुप्रस्थ काट, यही अनुप्रस्थ काट है यह जो बना रहे हैं। तो यह क्या बना, देखिए यह क्या है, एक वृत्त है ना। आप देख सकते हैं कि यह जो हमने बनाया यह आधार के समांतर, यानी इसके समांतर हमने यह बनाया, वह क्या है, एक वृत्त है। यानी अब प्रश्न क्या पूछ रहा है आपसे कि एक लंबवृत्तीय शंकु में उसके आधार के समांतर खींचे गए तल द्वारा काटा गया अनुप्रस्थ काट एक वृत्त होता है। क्या होता है, एक वृत्त होता है। अब यहाँ पे कौन सा ऑप्शन राइट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर फर्स्ट आपका क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। तो यहाँ पे लिखेंगे विकल्प फर्स्ट, विकल्प फर्स्ट, फर्स्ट विकल्प क्या है, वृत्त सही है, सही है। ठीक है, I hope कि इस प्रश्न को आप अच्छी तरह समझ गए होंगे। आइए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका प्रश्न नंबर नौ है, दो गोलों के आयतनों का अनुपात चौसठ अनुपात सत्ताईस है, उनके पृष्ठीय क्षेत्रफलों का अनुपात है। फर्स्ट ऑप्शन है तीन अनुपात चार, सेकंड ऑप्शन है चार अनुपात तीन, थर्ड ऑप्शन है नौ अनुपात सोलह और फोर्थ ऑप्शन है सोलह अनुपात नौ। प्रश्न को हल करते हैं। देखिए यहाँ पे बोला हुआ है दो गोलों के आयतनों का अनुपात, यानी यहाँ पे हम कहें, देखिए यहाँ पे जो त्रिज्याएं होंगी हम अलग अलग मान लेंगे। दोनों गोलों की हम मान लेते हैं पहले गोले की त्रिज्या आर वन है और सेकंड की are to है। तो यहाँ पे देखिए पहले गोले का आयतन यहाँ पे दिया हुआ है चौसठ और दूसरे गोले का सत्ताईस। चलिए अनुपात दिया हुआ है, यानी यहाँ पे गोले के आयतन का सूत्र क्या होता है, देखिए यह क्या है, बहुविकल्पी प्रश्न है तो हम लोग बहुविकल्पी के हिसाब से ही इसको हल कर रहे हैं, ठीक है ना। देखिए सूत्र क्या होता है आपका, चार बटे तीन पाई आर वन का क्यूब। हम मान लेते हैं पहला, पहले गोले की त्रिज्या आर वन है, अनुपात है तो बटे में दूसरे गोले की त्रिज्या, दूसरे गोले का आयतन चार बटे तीन पाई are to का क्यूब।
बराबर क्या हो जाएगा, चौसठ बटे में सत्ताईस। ठीक है, यहाँ पे आप देख रहे हैं कि चार बटे तीन पाई से चार बटे तीन पाई कट गया, यहाँ से बचा क्या, यहाँ से हमें क्या मिला, आर वन, आर वन बटे में आर टू का क्यू बराबर, देखिए इसको अगर हम इसका वर्गमूल करें, इसका घनमूल करें तो देखिए चौसठ को हम क्या लिख सकते हैं, चौसठ होगा चार का क्यू, ठीक है ना, चार चौके सोलह चौके चौसठ सत्ताईस होगा, तीन तिरी के नौ तिरी सत्ताईस, यानी चार बटे में तीन दोनों का क्यू, ठीक है, पूरे का क्यू। अब यहाँ पे आप देख रहे हैं कि क्यू से क्यू क्या हो जाएगा, कट जाएगा, यानी आर वन बटे are to बराबर हो जाएगा चार बटे तीन, आर वन बटे are to हो जाएगा चार बटे तीन। इसका मतलब क्या हुआ, आर वन का मान चार हो गया, are to का मान तीन हो गया। अब प्रश्न आगे पढ़ते हैं, उनके पृष्ठीय क्षेत्रफलों का अनुपात होगा। अब पृष्ठीय क्षेत्रफल का अनुपात आपसे पूछ रहा है, चलिए पृष्ठीय क्षेत्रफल को समझ लेते हैं। अब आप जानते हैं कि गोले का जो पृष्ठीय क्षेत्रफल मतलब वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, तो उसका सूत्र होता है फोर पाई आर स्क्वायर. यहाँ पे चूंकि त्रिज्याएं अलग अलग हैं तो इसको हम आर वन मान लेते हैं, और यह हो गया four pi R two square, four pi R two square. इसी का अनुपात आपसे पूछ रहा है, ठीक है ना। अब यहाँ पे देखिए आर वन से आर वन क्या हो गया, कट गया, आर वन से आर वन नहीं, फोर पाई से फोर पाई कट गया। आर वन का मान यहाँ पे चार है और are to का मान तीन है, ठीक है ना। यह देखिए are to का मान इधर तीन और आर वन का मान चार, तो आर वन के स्थान पे हम चार रखते हैं, चार यहाँ पे आप देख रहे हैं स्क्वायर है तो इसका स्क्वायर बटे में are to का मान क्या है तीन, तो तीन का स्क्वायर, ठीक है। यहाँ पे फोर पाई से फोर पाई कट गया, चार का स्क्वायर क्या हो जाएगा सोलह और तीन का स्क्वायर हो जाएगा नौ, यानी उनके जो पृष्ठीय क्षेत्रफलों का अनुपात होगा वह हो जाएगा सोलह अनुपात नौ। देखिए यह प्रश्न बहुविकल्पी है तो हम उसी के हिसाब से इसको हल किए हैं। यहाँ पे जो थियोरेटिकल लाइन लिखना चाहिए प्रॉपर वह हमने नहीं लिखा हुआ है, बस आपको समझने के लिए हमने किया है। सोलह अनुपात नौ, यहाँ पे कौन सा ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा, यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑप्शन नंबर फोर आपका क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा सोलह अनुपात नौ। फर्स्ट वाले में यहाँ पे इसके जस्ट ऊपर वाले में वृत्त वाला ऑप्शन सही था, ऑप्शन नंबर फर्स्ट, उसको ट्रिक कर देते हैं। तो यहाँ पे आप क्या लिख सकते हैं, यहाँ पे विकल्प फोर सही है, यहाँ पे लिख देते हैं विकल्प, विकल्प फोर सोलह अनुपात नौ सही है, सही है, ठीक है। I hope कि यहां तक आप बिल्कुल अच्छी तरह समझ गए होंगे। आइए अगले प्रश्न को हल करते हैं स्टूडेंट्स। अगला प्रश्न आपका प्रश्न नंबर दस है, यदि आधार की परिमाप तैंतीस मीटर है तब शंकु की त्रिज्या होगी। फर्स्ट ऑप्शन इक्कीस बटे में दो मीटर, सेकंड ऑप्शन इक्कीस बटे में चार मीटर, थर्ड ऑप्शन इक्कीस बटे में पांच मीटर और फोर्थ ऑप्शन है इक्कीस मीटर। प्रश्न को समझिएगा, प्रश्न में बोला हुआ है आधार की परिमाप तैंतीस मीटर है, शंकु की त्रिज्या होगी। देखिए अब शंकु का नाम लिया हुआ है तो शंकु यहाँ पे पहले उसकी आकृति को समझ लेते हैं कि परिमाप है क्या। पहले देखिए यह शंकु है, अब देखिए आधार उसका यह वाला भाग आधार है। अब आपको पता है कि जो शंकु का जो आधार होता है वह किस आधार का, किस प्रकार का होता है। शंकु का आधार एक वृत्त के आकार का होता है। और परिमाप का मतलब होता है परिधि, परिमाप का सिंपल मतलब होता है परिधि, ठीक है ना। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि यह जो है क्या है, एक वृत्त की तरह है, और वृत्त के परिधि का फार्मूला आपको पता होगा क्या होता है, टू पाई आर. तो यहाँ पे परिमाप दिया हुआ है, परिमाप का मतलब परिधि से ही है, तो आप लिख लेते हैं परिमाप टू पाई आर, ठीक है ना। यह वृत्त के आकार का है तो वृत्त के परिमाप का सूत्र लिखेंगे टू पाई आर बराबर तैंतीस, ठीक है। यहां से इसको हल करते हैं और आर का मान निकाल लेते हैं। उसके बाद शंकु की त्रिज्या हमें खुद पता चल जाएगी, ठीक है ना, क्योंकि आर ही वह क्या है, त्रिज्या है। अब यहां से दो गुणे पाई का मान बाईस बटे सात गुणे आर, आर का मान निकालना है तो इसको ऐसे ही रखेंगे, यहाँ पे हो जाएगा तैंतीस, ठीक है। अब देखिए यह क्या हो जाएगा, तिरछा गुणा करेंगे तो यह हो जाएगा आपका तैंतीस, ठीक है ना, तैंतीस, तैंतीस गुणे सात और बटे में देखिए यह दोनों आर के साथ मल्टीप्लाई में इधर आएंगे तो वह बटे में चला चले जाएंगे, यानी दो गुणे बाईस, ठीक है ना। और यहाँ पे क्या हो जाएगा, आर हो जाएगा। I hope कि इस बात को आप अच्छी तरह समझ गए होंगे। अब यहां से देखिए क्या करेंगे, ग्यारह दूनी बाईस, ठीक है, और ग्यारह तिहाई तैंतीस, ग्यारह दूनी बाईस और ग्यारह तिहाई तैंतीस, और कोई नहीं कटने वाला है। सात तरीके इक्कीस, यह हो जाएगा इक्कीस बटे में दो दूनी चार, इक्कीस बटे में चार, और यह किस में आएगा, परिमाप मीटर में है तो यह भी मीटर में ही आएगा। अब यहाँ से ऑप्शन की तरफ बढ़ते हैं, इक्कीस बटे में चार कौन सा ऑप्शन आपका राइट है, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि ऑप्शन नंबर टू इक्कीस बटे में चार मीटर आया हुआ है, तो यह आपका राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि शंकु की त्रिज्या ही पूछ रहा है, तो ये आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर। यहाँ पे लिख देंगे अतः, अतः विकल्प, विकल्प टू इक्कीस बटे में चार मीटर सही है, सही है, ठीक है। I hope कि इस प्रश्न को आप अच्छी तरह समझ गए होंगे। आइए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका प्रश्न नंबर ग्यारह, यह भी सिमिलर उसी प्रश्न की तरफ तरह है जैसे ऊपर वाला भी जस्ट हम लोगों ने किया है। प्रश्न नंबर ग्यारह क्या कहता है कि अर्धगोलाकार कटोरी की एक कोर की परिधि 132 सेंटीमीटर है, तब व्यास होगा, ठीक है ना। देखिए जो अर्धगोला है, अर्धगोला कुछ आकृति इस प्रकार की होगी ऐसे। अब यहां पे आप देख रहे हैं कि जो ऊपर वाला पोर्शन है यह क्या है, एक वृत्त की तरह है ना, एक सर्कल है, ठीक है। अब उसकी परिधि दिया हुआ है, परिधि दिया हुआ है तो परिधि से हम क्या कर लेंगे, हम त्रिज्या निकाल लेंगे और उसके बाद तब व्यास निकाल लेंगे। तो चलिए इसको हल करते हैं। यहाँ पे ऑप्शन देख सकते हैं, फर्स्ट ऑप्शन 21 सेंटीमीटर, सेकंड ऑप्शन 10.5 सेंटीमीटर, थर्ड ऑप्शन 42 और फोर्थ ऑप्शन 11 सेंटीमीटर। तो आइए इसको हल करते हैं। सबसे पहले परिधि दिया हुआ है, लिख लेते हैं परिधि सूत्र क्या होता है? टू पाई आर बराबर एक सौ बत्तीस सेंटीमीटर, एक सौ बत्तीस सेंटीमीटर। यहां से आर का मान निकालते हैं तो देखिए दो गुणे पाई का मान क्या होता है? बाईस बटे में सात गुणे आर बराबर एक सौ बत्तीस। यहां से आर का मान निकालते हैं तो क्या करेंगे, तिरछा गुणा कर दे तो यह हो जाएगा आपका एक सौ बत्तीस गुणे एक सौ बत्तीस गुणे सात और बटे में देखिए आर का मान चाहिए तो आर इधर रखेंगे और इसके साथ यह दोनों मल्टीप्लाई में दूसरे साइड जाएंगे तो यह बटे में चले जाएंगे, दो गुणे बाईस यहाँ पे आर। अब यहाँ से आप देख रहे हैं बाईस से कम बाईस, बाईस से इसको कट करेंगे छह बार में कट हो रहा है, देख सकते हैं आप, छह दूनी बारह, छह दूनी बारह, एक तेरह, छह बार में एक सौ बत्तीस आता है। दो से छह को कट करेंगे तो दो तिहाई छह, सात का तीन में गुणा तो सात तिरीके इक्कीस, यह हो जाएगा इक्कीस सेंटीमीटर, इक्कीस सेंटीमीटर। यह तो आपकी त्रिज्या आई। प्रश्न में क्या पूछा हुआ है? व्यास पूछ रहा है, ठीक है ना, प्रश्न में क्या पूछ रहा है? व्यास। तो अब यहाँ पे व्यास बराबर क्या होता है? दो, व्यास बराबर दो गुणे त्रिज्या, यह सूत्र होता है। तो दो और त्रिज्या का मान आया इक्कीस, दोनों का गुणा कर लेंगे तो इक्कीस दूनी बयालीस सेंटीमीटर, ठीक है ना, यह व्यास आया। कौन सा ऑप्शन आपका राइट होगा? तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि ऑप्शन नंबर थर्ड में बयालीस सेंटीमीटर आया हुआ है, तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पे लिख देंगे विकल्प, विकल्प थर्ड बयालीस सेंटीमीटर सही है, सही है, ठीक है, यह आपका राइट आंसर हो जाएगा। I hope कि इस प्रश्न को आप अच्छी तरह समझ गए होंगे। आइए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका प्रश्न नंबर बारह है। एक लकड़ी के ठोस शंकु के आधार की परिधि चौवालीस मीटर है और ऊंचाई नौ मीटर है, शंकु का आयतन होगा। प्रश्न को हल करते हैं। देखिए यहाँ पे क्या बोला हुआ है, शंकु के आधार की परिधि दिया हुआ है, ठीक है ना, चौवालीस मीटर, ऊंचाई बोला हुआ है नौ मीटर। देखिए यहाँ पे सबसे पहले क्या दिया हुआ है, टू पाई आर, परिधि का मतलब टू पाई आर बराबर शंकु का जो आधार होता है वह वृत्त के आकार का होता है, वृत्त के परिधि का सूत्र होता है टू पाई आर, ठीक है। परिधि हो गया आपका टू पाई आर, उसकी परिधि कितना दिया हुआ चौवालीस, तो यह बराबर हो गया चौवालीस के। यह परिधि यहाँ पे लिख भी लेते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। परिधि टू पाई आर बराबर चौवालीस। अब यहां से देखिए हम क्या करेंगे, हम यहां से आर का मान निकाल लेंगे। तो आर का मान निकालने के लिए क्या करेंगे, दो गुणे बाईस बटे में सात गुणे आर बराबर चौवालीस। यहां से तिरछा गुणा कर देंगे तो चौवालीस गुणे सात और यह दो और बाईस कहाँ चला जाएगा, बटे में चला जाएगा, दो गुणे बाईस। कट कर देते हैं तो बाईस दूनी चौवालीस और दो से दो कट गया, तो यहां से आर का मान आ गया। आर का मान क्या आया, आर बराबर सात सेंटीमीटर, सात मीटर, सभी मीटर में है तो यह भी मीटर में ही होगा, तो आर बराबर हो जाएगा सात मीटर। ठीक है, यह आर का मान हो गया। अब यहां से जब आर का मान पता चल गया, ऊंचाई हमें दिया हुआ है नौ मीटर, यहां पे लिख भी देते हैं एच बराबर, एच बराबर नौ मीटर। तो हम यहां से शंकु का आयतन निकाल सकते हैं। चलिए शंकु का आयतन निकाल लेते हैं। यहाँ पे लिखते हैं शंकु का आयतन बराबर, शंकु का आयतन, आयतन बराबर एक बटे तीन पाई आर स्क्वायर एच, यह सूत्र होता है। तो पाई का मान होता है बाईस बटे सात, आर का मान, आर का मान क्या है सात, यहाँ पे आप देख सकते हैं, तो सात का स्क्वायर क्या हो जाएगा उनचास गुणे एच, एच का मान क्या है नौ। अब इसी को हल कर देना, देखिए सात से उनचास में भाग देंगे तो सात आ जाएगा, ठीक है ना। अब यहाँ पे तीन से नौ में भाग देंगे तो यह भी कट जाएगा, तीन थ्री के नौ। अब बचा क्या, यहाँ पे देखिए बचा क्या आपका बाईस बचा, और यहाँ पे सात और तीन, तो गुणा कर लेते हैं। देखिए यहाँ पे देखिए सात का बाईस में गुणा करेंगे तो सात दूनी चौदह एक चार, सात दूनी चौदह एक पंद्रह, एक सौ चौवन गुणे तीन। अब गुणा कर लेते हैं, तीन चौके बारह के दो, एक हासिल तीन पचे पंद्रह, एक सोलह, एक हासिल तीन एक कम तीन और एक चार, चार सौ बासठ, ठीक है ना। तीन चौके बारह के दो, तीन पचे पंद्रह, एक सोलह, तीन एक कम तीन एक चार, चार सौ बासठ। और यह आयतन है तो किसमें आएगा, घन मीटर में, ठीक है ना, घन मीटर में। अब यहाँ पे ऑप्शन की तरफ जाते हैं, कौन सा ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं ऑप्शन नंबर फर्स्ट में आपका आया हुआ है चार सौ बासठ, तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो आप लिख देंगे अतः, अतः विकल्प फर्स्ट चार सौ बासठ घन मीटर सही है, सही है, ठीक है। यह आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। उम्मीद करते हैं कि यहां तक आप बिल्कुल अच्छी तरह समझ गए होंगे। आइए अगले प्रश्न को हल करते हैं, और यह इस प्रश्नावली का साथ ही साथ इस चैप्टर का यह अंतिम प्रश्न। प्रश्न क्या है, आइए पढ़ते हैं। प्रश्न नंबर तेरह है, किसी गोले के पृष्ठ का क्षेत्रफल 616 सेंटीमीटर स्क्वायर है, तब आयतन होगा। फर्स्ट ऑप्शन है यहाँ पे एक हजार सात सौ छियानवे दशमलव छह छह सेंटीमीटर का क्यूब, एक हजार चार सौ अड़तीस दशमलव तीन तीन सेंटीमीटर का क्यूब, एक हजार चार सौ सैंतालीस दशमलव तीन तीन सेंटीमीटर स्क्वायर और एक हजार चार सौ सैंतीस दशमलव तीन तीन सेंटीमीटर, एक हजार चार सौ सैंतीस दशमलव तीन तीन सेंटीमीटर स्क्वायर। तो आइए प्रश्न को हल करते हैं और उसके बाद इसके आंसर को समझते हैं। सबसे पहले प्रश्न में बोला हुआ है कि गोले के पृष्ठ का क्षेत्रफल ठीक है ना। यानी देखिए जो गोला होता है उसमें क्या होता है आपका वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है, जिसका सूत्र होता है फोर पाई आर स्क्वायर. इसका मान हमें मिल जाएगा। देखिए अब यह उसका मान क्षेत्रफल जो दिया है वह दिया हुआ है 616, यानी वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल का जो सूत्र है वह 616 के बराबर हो जाएगा। यहां से आर का मान मिल जाएगा, तब हम आयतन आसानी से ज्ञात कर सकते हैं। तो चलिए आर का मान निकालते हैं, तो यह क्या हो जाएगा, चार गुणे बाईस बटे में सात गुणे आर स्क्वायर बराबर 616, ठीक है ना। अब यहां से क्या करेंगे, तिरछा गुणा कर देंगे। तो देखिए तिरछा गुणा करेंगे तो क्या हो जाएगा, 616 गुणे में सात, और यह दोनों चार और बाईस कहाँ चले जाएंगे, बटे में, यानी चार गुणे बाईस। I hope कि यहां तक आप बिल्कुल अच्छी तरह समझ गए होंगे। और यहां पे आर स्क्वायर, ठीक है ना। अब यहां से देखिए अगर यह कट होगा तो इसको कट कर देंगे। तो देखिए आप चार से यह कट हो रहा है, चार एक कम चार, ठीक है ना, छह में से चार गया दो, इक्कीस, चार पचे बीस, एक सोलह, चार चौके सोलह, बाईस से फिर वह कट होगा, बाईस से कम बाईस, और यह बाईस से सात बार में कट होगा। देखिए सात दूनी चौदह एक चार, सात दूनी चौदह एक पंद्रह। हमें आर का मान चाहिए, यह तो क्या हो जाएगा सात गुणे सात, ठीक है ना। हमें आर का मान चाहिए, तो देखिए अब आर का मान चाहिए तो क्या हो जाएगा, इस स्क्वायर हटाएंगे तो इस पे रूट लग जाएगा, और रूट लगेगा तो जोड़ा बन जाएगा, तो वह रूट से बाहर आ जाएगा, यानी आर का मान हमें मिल जाएगा सात सेंटीमीटर, यानी जो त्रिज्या आई वह सात सेंटीमीटर आ गई, ठीक है ना। अब यहां से क्या करेंगे, हमें आयतन निकालना है, गोले का आयतन। तो चलिए आयतन को निकाल लेते हैं। गोले के आयतन का जो सूत्र होता है वह होता है चार बटे में तीन पाई आर क्यू, ठीक है। यहाँ पे चार बटे में तीन पाई, पाई का मान क्या है बाईस बटे सात, आर का मान क्या है सात है, क्यू है तो तीन बार लिख देंगे, ठीक है ना, सात गुणे सात गुणे सात, यहाँ पे सात से सात कट जाएगा, ठीक है ना। अब जो बचेगा उसका गुणा कर लेंगे और तीन से भाग कर देंगे। तो देखिए बाईस चौके अट्ठासी और यहाँ पे सात सते उनचास और यहाँ पे बटे में तीन, ठीक है। तो अब यहाँ पे गुणा करके और तीन से भाग करते हैं। तो देखिए गुणा करके हम डायरेक्ट लिखते हैं, वीडियो के बीच में अगर हम गुणा करके दिखाएंगे तो वीडियो काफी लंबा होगा। तो देखिए इन दोनों का जब गुणा करेंगे तो यह हो जाएगा आपका चार हजार तीन सौ बारह और बटे में क्या हो जाएगा तीन, ठीक है। जब यह भाग देंगे तो यह आपका आ जाएगा एक हजार चार सौ सैंतीस दशमलव तीन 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 ऐसे आगे तक आएगा। हमें दशमलव के दो स्थान तक ही आंसर लिया हुआ है तो यह हो जाएगा। और यहाँ पे यह आयतन है तो आयतन क्या होता है, देखिए यहाँ पे सेंटीमीटर में है तो यह हो जाएगा आपका घन सेंटीमीटर, यानी सेंटीमीटर का क्यूब। अब ऑप्शन की तरफ चलते हैं, कौन सा ऑप्शन आपका राइट है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं चौदह सैंतीस दशमलव तीन तीन, हाँ, यहाँ पे लिखने में देखिए छोटा सा मिस्टेक हो गया लिखने में, ये आयतन है तो सभी यहाँ पे क्यू ही होंगे, ठीक है ना, या क्या होगा, क्यू होगा, यहाँ पे भी यह क्यू होगा, ये लिखने में मिस्टेक हो गया था, ठीक है ना। यानी एक हजार चार सौ सैंतीस दशमलव तीन तीन घन सेंटीमीटर, क्या हो जाएगा, घन सेंटीमीटर, यही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। अब यहाँ पे कौन सा ऑप्शन आपका राइट होगा, तो ऑप्शन नंबर फोर आपका राइट हो जाएगा। ऑप्शन नंबर फोर आपका क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। यहाँ पे लिख देते हैं अतः, अतः विकल्प, विकल्प फोर क्या है, one four three seven point three three घन सेंटीमीटर सही है, सही है, ठीक है। ये आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। I hope कि यहां तक आप बिल्कुल अच्छी तरह समझ गए होंगे। और इसी के साथ प्रश्नावली 12C पूरा कंप्लीट हुई, साथ ही साथ चैप्टर 12 prasthiy kshetrafal aur aayatan भी पूरी तरह से समाप्त हो गया। और बस इस चैप्टर के बाद मात्र दो चैप्टर बचे हुए हैं, एक सांख्यिकी और एक प्रायिकता। उसके बाद आपका पूरा सिलेबस आपका कंप्लीट हो जाएगा। और बहुत जल्दी ही अब उन चैप्टर को भी हम लोग कंप्लीट करने वाले हैं फास्ट तरीके से। बीच में थोड़ा सा फेस्टिवल आ जाने की वजह से लगातार वीडियो नहीं मिल पा रही थी, अब इधर हम प्रयास करेंगे कि आपको लगातार वीडियो दें। साथ ही साथ इस चैनल पे आ-, आपको जैसा कि मैंने पहले भी बताया कि इस चैनल पे इंपॉर्टेंट प्रश्नों की सीरीज चल रही है, यानी प्रीवियस ईयर के आपको पेपर शेयर किए जा रहे हैं आपके साथ, 2023 2024 के पेपर आपके साथ शेयर किए जा रहे हैं अलग-अलग सेट के। तो अगर वह वीडियो आप नहीं देख रहे हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है, उस वीडियो को एक बार जरूर देखें, क्योंकि वह सभी प्रश्न आपके board exam 2025 के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण हैं। और यहाँ पे इस चैनल पे मैं एक-एक प्रश्न को सॉल्व करके सोल्यूशन सहित आपको समझाता हूं। तो अगर आप वीडियो देखेंगे तो आपका जो 2025 का board exam होगा वह काफी अच्छा होगा और उसमें बहुत अच्छा मार्क्स आप गेन कर पाएंगे। तो I hope कि आप हमारी बातों को समझ गए होंगे। अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।